नमस्कार दोस्तों, RC study में आपका स्वागत है। आज हम लोग अध्ययन करेंगे क्रियात्मक समूह किसे कहते हैं या प्रकार्यात्मक समूह क्या होते हैं। तो इसको जो है यानी इस प्रकार जान सकते हैं, जैसे यह जो है मेथेनॉल है और यह जो है एथेनोइक अम्ल है और यह जो है C two H five C H O, तो इसे बोलेंगे, यहाँ पर दो कार्बन है, दो और एक तीन, तो इसे बोलेंगे प्रोपेनल। तो अब जो है इसमें क्रियात्मक समूह ओ एच है, तो ओ एच है और फिर जैसे परिभाषा के अनुसार किसी कार्बनिक यौगिक में उपस्थित वह समूह जो उसके रासायनिक गुणों का निर्धारण करते हैं उसे क्रियात्मक समूह कहते हैं या कहलाते हैं। जैसे इसमें जो है ओ एच, इसमें सी डब्ल्यू एच, यानी इसमें जो है आल जिसे बोलते हैं O H, C W H, इसमें सी एच ओ, यही जो है इसका जो है निर्धारण करते हैं इसके रासायनिक गुणों को, और यह जो रासायनिक गुणों को निर्धारण करते हैं तो इसे ही क्रियात्मक समूह बोला जाता है।